नमस्कार दोस्तों, मैं Devanand Samaddar, author wealth and life coach. ये दस गलती Insurance Agents कभी ना करें। इससे पहले मैंने पांच गलती के बारे में बताया है, अभी आगे आपको मैं पांच गलती और बताता हूँ। गलती नंबर सिक्स, अपनी बड़ाई ना करे बल्कि उतनी ही बात करे जितने की ज़रूरत हो। मानव स्वभाव ये होता है कि वह नॉर्मली जब अपनी तारीफ़ सुनता है तो उसको बहुत अच्छा लगता है, लेकिन कभी ध्यान रखें आप जब किसी कस्टमर की तारीफ़ करो तो उसको ऐसा लगे कि आप उसको फेंक रहे हो। उतनी बात करो जो उनको उनके हिसाब से फिट हो रहा हो। ऐसे कोई बात ना करो कि उनको फेक लगे। अगर ऐसे लगता है तो वो आपके साथ दिल से अटैच हो नहीं पाएगा, उनको लगेगा कि ये आदमी फेंक रहा है क्योंकि असलियत तो मुझे पता है करके। ध्यान रखो उसको आपकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपके ऐसे उसको बहुत मिल सकते हैं, आपको उसको ज़रूरत है। तो एक बैलेंस वर्ड ही बोले, वही बात करे जो उनको सही लगे। कुछ ऐसे बात ना कर दे कि उससे उसको एक लेवल नीचे लगे कि यार मैं कुछ लग रहा है सामने से एक लेवल नीचे हूँ, तो ऐसे बात करने से वो आपसे कट सकते हैं। तो नाप तौल के बात करें। गलती नंबर सात, एजेंट कस्टमर को डिस्काउंट ना दे बल्कि नॉलेज शेयर करे। बहुत से एजेंट लोग अपने टारगेट के चक्कर में एजेंट को डिस्काउंट देते हैं। जैसे मैंने बताया है कि डिस्काउंट एक क्राइम मनी है जो जहाँ भी जाता है वो नुकसान करता है। आप दोगे तो सामने वाले को नुकसान करेगा, तो आपको ऐसा नहीं करके सामने वाले को नुकसान से बचाना चाहिए। उसको डिस्काउंट के बदले में कुछ ऐसे बुक्स, कुछ ऐसे आइडिया प्रोवाइड करे कि जितना अमाउंट आप डिस्काउंट दे रहे हैं उससे वो सामने वाला अधिक कमा ले। उससे एक बार नहीं वो बार बार कमाएगा क्योंकि आपने कोई ऐसा आइडिया उनको शेयर किया है। कहते हैं यूनिवर्स में लॉ ऑफ अट्रैक्शन का कुछ फार्मूला है, जो भी आप देते हैं सामने वाले को आप पे वो लौट के आता है। तो यदि आप डिस्काउंट के बदले कुछ अच्छा देंगे तो अच्छा वाइब्रेशन आपके लाइफ में भी आएगा और सामने के लाइफ में आएगा। तो कोशिश करें डिस्काउंट ना दे, स्माइलिंग के साथ उसको कैसे भी उसको कन्विंस करके कुछ और दे, ऐसा नॉलेज दे जो उनको बहुत लाभ हो। आठवां गलती, कस्टमर के साथ पर्सनल ना हो बल्कि एक प्रोफेशनलिज्म मेंटेन करे। अरे सागर, जब तुम आओगे ना, आते वक्त एक दूध का पैकेट ले आना, जब आप जाओगे एक कपड़े का बंडल लॉन्ड्री में छोड़ते जाना। क्या आपको ये काम शोभा देता है?
अगर आप कस्टमर के साथ पर्सनल होंगे बहुत अच्छी बात है, लेकिन ऐसे काम अपने स्टाफ से कराएँ। यदि लगता है ये कस्टमर आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, उनकी हेल्प करना चाहिए, तो उनको आप ज़रूर करें, बट खुद नहीं, अपने स्टाफ को भेजिए। कस्टमर अक्सर ये आजमाता है कि देखते बंदा किस हद तक गिर सकता है। बढ़िया है यदि ऐसा कोई एजेंट हमको मिल जाए जो हमारे पर्सनल भी हेल्प कर रहा है, कल के हम बेटे की शादी करेंगे उस समय आके पूरा सारे काम करेगा फ्री ऑफ कॉस्ट में, उससे चलते वो छोटा मोटा अमाउंट का आपका इन्वेस्टमेंट कर लेता है, उसका मेन उद्देश्य कुछ आ ही रहता है आपके प्रति। कस्टमर आपको आजमाता है, देखता है आदमी अपने काम के प्रति कितना वफादार है। कभी-कभी ज़रूरत पड़ने पे ऐसे कस्टमर को आपको नो बोलना है, नो बोलना सीखना है, इससे आपका रिस्पेक्ट बढ़ेगा, रिस्पेक्ट ख़राब नहीं होगा। ये आज ध्यान रखें आप। गलती नंबर नौ, कस्टमर से मिलने से पहले ये ज़रूर चेक कर ले जो आप नहीं करते हो। आज के इस वातावरण में आपके पास उस कस्टमर को जाने से पहले सब कुछ उसके बारे में आप जान सकते हैं। एफबी के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू, किसी भी Instagram या कोई भी सोशल मीडिया के थ्रू आप उनके बारे में जान सकते हैं। तो कुछ बेसिक नॉलेज लेके उनके पास जाइए। बेसिक नॉलेज में ये होता है कि उस बंदे का बर्थडे कब है, वो बंदा किस सोसाइटी में रहता है, गाड़ी कौन सा है, स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं तो कौन स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, और किस माहौल में वो बच्चा पढ़ाई कर रहा है, वो कस्टमर किस माहौल में बड़ा हुआ है, इस टाइप का कुछ कुछ चीज़ आप पूछ के जाएँ तो आपको एक बहुत अच्छा हेल्प मिलेगा। उसका बिजनेस क्या है, उसके इनकम कितना हो सकता है, स्टेटस क्या है उसका, जब ये जान जाएंगे तो आपको उस प्लानिंग करने में बहुत हेल्प मिलेगा कि उसको किस कैटेगरी का प्लान दिया जाए, प्रीमियम क्या रखा जाए। तो ये आपके लिए एक बहुत हेल्पफुल हो सकता है यदि पहले से आप कुछ चीज़ पता करके जाए। जब भी बात करें तो आप उनके नाम के साथ जी लगा के बात करें, बच्चों के नाम को लेकर बात करें कि सर आपने अभय को एक अच्छे स्कूल में डालना चाहते हैं तो क्या खर्चा होगा, या अक्षिता को आप किस टाइप के स्कूल में डालना चाहते हैं, या उसकी शादी में आपने क्या प्लानिंग कर रखा है, कितना खर्चा करना चाहते हैं, भाभी जी के लिए आपने क्या प्लानिंग कर रखा है। ऐसे जब उनके नाम के साथ आप बात करेंगे तो उनको बहुत अच्छा लगेगा। सो कोशिश करें कि मैक्सिमम चीज़ पता करके ही उनके पास जाए। दसवां, अपनी रिस्पेक्ट मेंटेन करें। किसी ने कहा है जो आदमी स्वयं की रिस्पेक्ट नहीं करता उसकी रिस्पेक्ट दुनिया में कोई नहीं करता। जब आप किसी कस्टमर के पास बगैर बोले बार बार जाते हो, वो आपको बिठाता है, बढ़िया चाय पानी पिलाता है, लेकिन आपको वो किसी से वहाँ से प्लानिंग कर से टालता है। उसको लगता है यह बंदा आज टालूँगा फिर कल पहुँच जाएगा, ये तो इसका नॉर्मल एक काम का हिस्सा है। लेकिन इससे आपके मन में फीलिंग आनी चाहिए कि एक तरफ से मेरा इंसल्ट ही हो रहा है, तो वहाँ पे आप ना जाए जहाँ पे कस्टमर आपको बहुत रिस्पेक्ट भी कर रहा है लेकिन काम नहीं दे रहा है। इसका मतलब एक तरह से आपका इंसल्ट ही कर रहा है वो बंदा।
जब भी उनके पास जाए, मान लो आपको एक से बार जाना पड़ रहा है, जब भी जाए तो कुछ नई बातें करें, बिजनेस की बात कम करें, कुछ ऐसे आइडिया के बारे में बात करें जिससे उनका बिजनेस या उसका जॉब में प्रोग्रेस हो। कुछ अच्छा सीडीज़ दीजिए, अच्छे बुक दीजिए, जिससे वो लगे कि यार बंदा आता है तो कुछ यार हेल्प के लिए आ रहा है मेरे को, तो आपके प्रति एक रिस्पेक्ट भावना आएगा, जिससे आपका बिजनेस भी आगे ग्रोथ होगा। अब जब सेम काम करते हैं तो रिजल्ट भी सेम आता है। अब सेम पर्सन पर जा रहे हैं रिजल्ट भी सेम आएगा, लेकिन यदि आपको रिजल्ट में चेंज चाहिए तो आपको कुछ टिक के साथ जाना पड़ेगा, कुछ ऐसे बात करना पड़ेगा, इंटरेस्ट लेगा सामने वाला कि आपसे कि यार कुछ नया बात करने के लिए आ रहा है। ध्यान रखें, ऐसे कामों से बचे जहाँ पे आपका रिस्पेक्ट नहीं हो रहा हो। ये मेरा आज दसवां पॉइंट था। नेक्स्ट वीडियो में अगला पाँच पॉइंट को लेकर आऊँगा। मुझे उम्मीद है कि आपके लाइफ में कुछ ना कुछ इससे कुछ फ़ायदा ही होगा। सो, मैं आज के लिए विदा लेता हूँ। धन्यवाद।